तो आपको जैसा कि पता है, कल से आपकी जो यूपी की आयुष काउंसलिंग है उसके यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। बहुत सारे बच्चों की मेरे पास ये क्वेरी आ रही थी कि जो नए बीएमएस के प्राइवेट कॉलेज खुले हैं उनका क्या रिव्यू है और क्या उनका फीस स्ट्रक्चर है, कोई हिडन चार्जेस है या नहीं है। सारी चीजों के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। और ये वीडियो अगर कोई स्टूडेंट देख लेता है तो उसके साथ किसी भी प्रकार की कोई भी गलत चीज नहीं होगी। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है जो भी बच्चे यहाँ पर बीएमएस प्राइवेट कॉलेज के अंदर एडमिशन ले रहे हैं। तो hey guys, this side doctor Mohsin Meena, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो आप यहां पर देख सकते हो ये आपकी UP AYUSH Counselling की वेबसाइट है और यहां पर आप देख सकते हो जो फर्स्ट राउंड है काउंसलिंग का वो 25 सितंबर को यहाँ पर चालू हो जाएगा। सुबह 10 बजे से आपके यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे और यहाँ पर आप देख भी सकते हो 18 घंटे और 25 मिनट बाकी है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने में। तो ये वेबसाइट है, इसके ऊपर आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन होना है। पहली चीज आपको ये क्लियर होनी चाहिए। अब रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको क्या करना है, जो ये ब्राउचर है इसको आपको बहुत ही ध्यान से पढ़ लेना है। अगर जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है, मैं वापस से एक बार इसको अपने टेलीग्राम चैनल at the rate being doctor NEET पर डाल दूंगा। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके आप काउंसलिंग से रिलेटेड सारे मेजर अपडेट्स यहाँ पर आप ले सकते हो। बाकी जिन भी बच्चों ने अभी तक हमारा being doctor ऐप डाउनलोड नहीं किया है, जो बच्चे यहाँ पर बीएमएस के अंदर आना चाहते हैं और बीएमएस के बारे में जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप देख सकते हो बीएमएस फर्स्ट ईयर की classes, clinical course second year की क्लासेस, सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम पढ़ाते हैं। और किसी बच्चे को अगर डेमो क्लासेस लेनी हो तो वो डेमो क्लासेस भी ले सकता है। क्लिनिकल की डेमो क्लास अलग है, बीएमएस की डेमो क्लासेस अलग है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर देख लेनी है। अगर कोई भी बच्चा इंटरेस्टेड हो तो एप्लीकेशन डाउनलोड करके सारी चीज़ों को देख सकता है। सारी चीज़ों का लिंक मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने न्यू बीएमएस प्राइवेट कॉलेजेस का पूरा यहाँ पर लिस्टिंग करके बताया हुआ है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, एक एक कॉलेज को हम रिव्यू करेंगे और मैं आपको ये भी बताऊंगा क्या फीस ली जा रही है कॉलेज की तरफ से और ये कॉलेज वर्थ इट है या नहीं है। तो देखो, हमारा जो सबसे पहला कॉलेज है वो है सरदेव आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको आजमगढ़ के अंदर देखने को मिलता है। तो आजमगढ़ के अंदर ये कॉलेज लोकेटेड है। तो अगर आप इसको ब्राउचर के अंदर देखोगे तो ब्राउचर के अंदर जो सरदेव आयुर्वेदिक कॉलेज है वो आपको सेकंड नंबर पर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आप यहाँ पर देख सकते हो 60 सीट्स का इसका इंटेक है, दो लाख चार हजार छह सौ रुपये इसका फीस है प्रतिवर्ष। सिक्योरिटी अमाउंट नहीं है, प्रवेश शुल्क नहीं है, लेकिन जो डेवलपमेंट फीस है वो तीस हजार रुपये प्रति वर्ष ली जा रही है यहाँ पर। अन्य शुल्क यहाँ पर दस हजार है और जो हॉस्टल फीस है वो यहाँ पर एटी थाउजेंड रुपीज ली जा रही है। मुझे थोड़ा बहुत ये विकास शुल्क और अन्य शुल्क के बारे में समझ में नहीं आया। कॉलेज बिल्कुल नया है लेकिन फिर भी डेवलपमेंट फीस और अन्य फीस वगैरह यहाँ पर ली जा रही है। तो यही चीज़ें होती है जिनका बच्चों को यहाँ पर ध्यान रखना होता है। अब जो बच्चा ऐसा होगा जिसे कोई भी Extra Charge या हिडन चार्ज वगैरह नहीं देना है, तो वो इस कॉलेज को ऑप्ट करे या ना करे वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। फिर उसके बाद में देखो हम यहाँ पर कुछ और कॉलेज की बात करते हैं। दूसरा है आपका Doctor शकुंतला देवी आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको जौनपुर के अंदर देखने को मिलता है। जौनपुर का ये पहला कॉलेज है, इसको भी आप यहाँ पर देख सकते हो। ये जो कॉलेज है ये आपको 26 नंबर के ऊपर मिलेगा। यहाँ पर अगर आप ब्राउचर में नीचे की तरफ आओगे तो ये आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको ये 60 नंबर पर मिलेगा। 60 सीट्स का इंटेक है और दो लाख चार हज़ार छह सौ रुपये फीस है। अब जो भी बच्चे एडमिशन लेंगे उन्हें एक बार कॉलेज में कॉल करके जरूर पूछ लेना है और रिटर्न फॉर्म में सारी चीज़ों को ले लेना है। क्या फीस स्ट्रक्चर रहने वाला है, कोई हिडन चार्ज तो नहीं है, क्योंकि बाद में क्या होता है बहुत सारे कॉलेजेस क्या करते हैं मनमानी करने लग जाते हैं, Extra Charge, हिडन फीस, ये फीस वो फीस, बहुत सारी चीज़ें लेते हैं। मैं अभी आपको दिखाऊंगा भी, वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिएगा बस मतलब। फिर उसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट कॉलेज है वो कौन सा है, राजश्री आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको बरेली यूपी के अंदर देखने को मिलता है। इनका एमबीबीएस भी है और अब इनका यहाँ पर क्या आ गया है, बीएमएस कैंपस आ गया है। तो ये जो कॉलेज है ये आपको 49 नंबर पर देखने को मिलेगा। तो इसमें अगर आप 49 नंबर पर आओगे तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, राजश्री आयुर्वेदिक कॉलेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर दो लाख चार हज़ार छह सौ रुपये फीस है और बीस हज़ार रुपये विविध शुल्क के नाम से लिया जा रहा है। इसके अंदर जो हॉस्टल है एक साठ हज़ार रुपये का है और एसी वाला हॉस्टल एटी फाइव थाउजेंड का है। तो हॉस्टल की फीस तो यहाँ पर काफ़ी कम है और कॉलेज भी अच्छा है, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह इसकी सारी चीज़ें बढ़िया है। फिर उसके बाद में हमारा जो नेक्स्ट कॉलेज है वो है एस के मिश्रा अनीता मिश्रा आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको आजमगढ़ के अंदर देखने को मिलता है। और अगर आप इंफॉर्मेशन ब्राउचर के अंदर देखोगे तो ये जो कॉलेज है ये आपको 51 नंबर पर देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर देख भी सकते हो 60 सीट्स का इंटेक है और दो लाख चार हज़ार छह सौ रुपये फीस है, हॉस्टल शुल्क सेवेंटी थाउजेंड है और एसी वाले का एक लाख पाँच हज़ार है। मैं अभी आपसे क्या कह रहा था, अभी मैं आपसे यही कह रहा था कि जो न्यू कॉलेजेस होते हैं उनके अंदर मैक्सिमम यहाँ पर आपको कोई भी अलग से development fees, registration fees, security amount की फीस, ये सारी चीज़ें देखने को नहीं मिलती है। तो ये चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही अच्छे से। अमरपाली आयुर्वेदिक कॉलेज है, पुराना कॉलेज है, लेकिन दो लाख चार हज़ार छह सौ रुपये फीस है, हॉस्टल सेवेंटी टू थाउजेंड है। तो ये चीज़ भी आप देख सकते हो यहाँ पर। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो आरजीएस आयुर्वेदिक कॉलेज है लखनऊ, बहुत डिमांड में रहता है कॉलेज, दो लाख चार हज़ार छह सौ रुपये फीस है, पचास हज़ार रुपया सिक्योरिटी अमाउंट है जो कि रिफंडेबल रहता है।
और विकास शुल्क, सेमिनार, स्पोर्ट्स, अन्य शुल्क के नाम पर पच्चीस हज़ार रुपये है और रजिस्ट्रेशन फॉर्म, डाइसेक्शन किट और आईडी कार्ड के नाम पर यहाँ पर आपसे पच्चीस हज़ार लिया जा रहा है। लेकिन ये वर्थ इट है, कॉलेज काफ़ी अच्छा है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा है। मैंने खुद ने आरजीएस आयुर्वेदिक कॉलेज को विजिट किया है, मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा है कॉलेज। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। उसके बाद में मैं आपको कुछ और कॉलेज के बारे में बता देता हूँ जो नए आए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पांचवा है आपका महाराणा प्रताप आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको कानपुर के अंदर देखने को मिलता है। मेन कानपुर में नहीं है ये कॉलेज, कानपुर से थोड़ा सा बगल में आपको ये देखने को मिलता है और ये आपको इंफॉर्मेशन ब्राउचर के अंदर 53 नंबर पर आपको ये देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो महाराणा प्रताप आयुर्वेदिक कॉलेज है, जो कि आपको बिठूर रोड कानपुर नगर के अंदर देखने को मिलता है। दो लाख चार हज़ार छः सौ रुपये फीस है और विकास शुल्क के नाम पर यहाँ पर आपसे निन्यानवे हज़ार चार सौ रुपये जो भी प्रति वर्ष लिया जा रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा फीस है ये, मतलब जो कि विकास शुल्क यानी डेवलपमेंट फीस के नाम पर आपसे ली जा रही है। तो एक तरीके से एक बार कॉलेज को इस चीज़ को लेकर सोचना चाहिए, कॉलेज बिल्कुल नया है, कैंपस बिल्कुल नया है और डेवलपमेंट फीस के नाम पर कॉलेज क्या प्रोवाइड कर रहा है, ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन इस चीज़ की भी नहीं दी गई है। तो एक बार स्टूडेंट्स को कॉलेज लेने से पहले कॉलेज में कॉल करके और जो भी मैनेजमेंट है कॉलेज का उससे कॉल करके एक बार ज़रूर से ज़रूर यहाँ पर पूछना चाहिए। तो ये चीज़ आपकी क्लियर हो गई यहाँ पर। उसके बाद में बात आती है सत्यराज आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको बरेली के अंदर देखने को मिलता है। काफ़ी अच्छा रिव्यू सुना है मैंने इस कॉलेज का और एक बार मैं आपको इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में भी दिखा देता हूँ ये जो कॉलेज है इसकी क्या फीस है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो सत्यराज आयुर्वेदिक कॉलेज है ये आपको छप्पन नंबर पर देखने को मिलता है। आप यहाँ पर देख भी सकते हो कोई भी एक्स्ट्रा फीस नहीं ली जा रही है आपसे, मात्र दो लाख चार हज़ार छः सौ रुपये फीस है और हॉस्टल की फीस मात्र यहाँ पर सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ है। तो ये एक नए कॉलेज की पहचान होती है, कोई भी एक्स्ट्रा फीस नहीं, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर कट पता होनी चाहिए। फिर उसके बाद में हम यहाँ पर कुछ और कॉलेजेस को देख लेते हैं, जैसे कि अर्नव आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको बाराबंकी नियर लखनऊ, लखनऊ के पास में देखने को मिलता है। बाराबंकी नाम की जगह है, वहां पर आपको एक कॉलेज देखने को मिलता है। कॉलेज के बारे में हम देख भी लेते हैं। ये कॉलेज आपको 62 नंबर पर देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको अर्नव आयुर्वेदिक कॉलेज बाराबंकी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो लाख चार हज़ार छः सौ रुपये फीस है और नाइन्टी सिक्स थाउजेंड हॉस्टल का है और प्रवेश शुल्क यहाँ पर कितना है, हज़ार रुपये है। लेकिन बहुत सारे बच्चों की मेरे पास ये कंप्लेन आ रही है, जब हम कॉलेज में कॉल करके पूछ रहे हैं तो दो लाख बावन हज़ार, मैं विथ प्रूफ आपको अभी के टाइम पर दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हो, जैसे कि कुछ बच्चों ने मेरे पास मैसेज भी किए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो हसन राजा नाम का स्टूडेंट है झारखंड से, उन्होंने ये लिखा है कि भैया अगर एजुकेशन लोन से बीएमएस करना चाहें तो ट्यूशन फीस पे करना होगा वन ईयर का फिफ्टी परसेंट है।
शुरुआत में तो इन्होंने ये सारी बातें पूछी है, उसके बाद में इन्होंने ये लिखा है ब्राउचर में अर्नव की फीस दो लाख चार हज़ार छः सौ रुपये और मैनेजमेंट जो है वो दो लाख चौवन हज़ार फीस यहाँ पर चार्ज कर रहे हैं। तो इस चीज़ के रिगार्डिंग हमें यहाँ पर कंप्लेन किस नंबर पर करना है, ये स्टूडेंट की क्वेरी है। तो इस चीज़ के रिगार्डिंग मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आप कोई भी प्राइवेट बीएमएस कॉलेज ले रहे हो तो आपको क्या करना है, सबसे पहले कॉलेज की फीस स्ट्रक्चर पता कर लेनी है, कॉलेज के अंदर कोई हिडन चार्ज है या नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हो ब्राउचर के अंदर कोई और फीस है और बताई कुछ और फीस जा रही है। तो ये फीस, ये चीज़ आपको सबसे पहले क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद में दूसरी चीज़ क्या है, साढ़े चार साल की फीस पता होनी चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या गलती कर देते हैं, एक साल की फीस पूछ के फोन काट देते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, साढ़े चार साल की फीस जो है वो रिटर्न फॉर्मेट में लिखवानी है। इसके अलावा कोई तो डेवलपमेंट चार्ज या कोई एक्स्ट्रा फीस या कोई सिक्योरिटी अमाउंट या एग्जामिनेशन फीस के नाम पर पच्चीस हजार रुपये, ये सारी चीज़ें तो वसूली नहीं जा रही है आपसे। तो इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। उसके बाद में जो ऑफिशियल ब्राउचर है उस पर आपको क्या करना है, फीस मैच करके देखनी है। आप यहाँ पर देख सकते हो बच्चा कह रहा है दो लाख चौवन हजार रुपये फीस ली जा रही है मुझसे, लेकिन आप अगर यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो ब्राउचर के अंदर फीस कितनी है, दो लाख चार हजार छह सौ रुपये फीस है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है बहुत ही ज़्यादा। तो ये चीज़ के बाद में एक चीज़ ये आती है कि बच्चा ये कह देता है कि अगर मुझे सर अलॉटमेंट हो गया किसी ऐसे कॉलेज में जिस कॉलेज के अंदर मुझे अलॉटमेंट होने के बाद में ये पता लगता है कि इस कॉलेज की फीस इतनी है, तो आपको क्या करना है, तो इसका एक रामबाण इलाज मैं आपको बता रहा हूं। आपको क्या करना है, नोडल सेंटर पर रिपोर्टिंग ही नहीं करनी है। आप नोडल सेंटर पर रिपोर्टिंग करने ही मत जाना। मैं आपको सीधा सा एक Counselling का रूल बता रहा हूं, आप यहां पर ध्यान से सुनिएगा। जैसे कि कॉलेज का रिजल्ट आया, चॉइस फिलिंग करी, कॉलेज का रिजल्ट आ गया, सपोज करो आपको एबीसी नाम का कॉलेज आपको अलॉट हो गया, ये कॉलेज आपको अलॉट हो गया है एबीसी नाम का। अब आपको क्या करना है, अगर आपको ये एबीसी नाम का कॉलेज अलॉट हो गया है, आपको क्या करना है, पहले कॉलेज में कॉल करके पूछना है, फीस स्ट्रक्चर वगैरह सारी चीजों के बारे में आपको कॉलेज में कॉल करके पूछना है। उसके बाद में अगर आपको ये लगता है कि यहाँ पर हिडन चार्जेस या हिडन फीस ली जा रही है, तो आपको क्या करना है, जो नोडल सेंटर है, जो नोडल सेंटर है वहां पर आपको क्या करना है, ये जो रिपोर्टिंग है नोडल सेंटर पर आपको रिपोर्टिंग नहीं करनी है। अगर आप रिपोर्टिंग नहीं करते हो तो क्या-क्या फायदे होते हैं ये भी मैं आपको बताता हूं। नोडल सेंटर पर अगर आप रिपोर्टिंग नहीं करोगे तो आपका जो पचास हजार रुपये जो सिक्योरिटी अमाउंट है वो आपका क्या हो जाएगा, बच जाएगा यहाँ पर, पहली चीज।
दूसरी चीज क्या है कि पचास हजार रुपये अगर आपका सिक्योरिटी अमाउंट यहाँ पर बच जाता है तो फर्स्ट राउंड के अंदर क्या है, फ्री एग्जिट है। लेकिन फ्री एग्जिट कब तक है, अगर आप नोडल सेंटर पर यहाँ पर क्या नहीं करते हो, रिपोर्टिंग नहीं करते हो। बिना नोडल सेंटर पर रिपोर्टिंग किए आप अपने यहाँ पर पचास हजार रुपये बचा सकते हो। लेकिन क्या होता है, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, नोडल सेंटर पर रिपोर्टिंग करने के बाद में कॉलेज में जाते हैं। अब अगर एक बार आपने अगर नोडल सेंटर पर रिपोर्टिंग कर दी है, उसके बाद में अगर आप कॉलेज में जाकर एडमिशन नहीं लेते हो तो यहाँ पर आपका क्या होता है, जो ये पचास हजार रुपया होता है ये आपका क्या हो जाता है, फॉरफिट हो जाता है। काउंसलर इसी चीज का यहाँ पर क्या करता है, फायदा उठाता है और आपसे यही कहता है कि आप एक बार क्या करो, नोडल सेंटर पर रिपोर्टिंग कर दो। तो ध्यान रखना मेरी बात का, इंफॉर्मेशन बुलेटिन ध्यान से पढ़ लेना, नोडल सेंटर पर रिपोर्टिंग नहीं करनी है अगर आपको ऐसे कोई कॉलेज के बारे में अगर आपको पता लगता है तो। ये चीज आपको क्लियर कट पता होनी चाहिए। इससे होगा क्या, जो राउंड टू होगा उसमें आप वापस से क्या कर सकते हो, फ्रेश चॉइस फिलिंग कर सकते हो। तो एक और मौका आपको यहाँ पर दिया जाता है। तो ये चीज क्लियर हो गई आपकी। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो एक और नया कॉलेज खुला है, ओडीएम आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको मथुरा के अंदर देखने को मिलता है। अब इस कॉलेज के बारे में भी हम यहाँ पर देख लेते हैं, इस कॉलेज का क्या है। तो ये कॉलेज जो है ये आपको 73 नंबर पर देखने को मिलेगा। 60 सीट्स का इंटेक है, दो लाख चार हज़ार छह सौ रुपये फीस है, क्वेश्चन मनी पाँच हज़ार है, प्रवेश शुल्क दस हज़ार है, छात्रावास शुल्क अस्सी हज़ार है और प्रवेश शुल्क पाँच हज़ार है। बहुत सारे कॉलेजेस क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन ब्राउचर में लिख तो देते हैं लेकिन लेते नहीं है फीस। तो आपको क्या करना है, अगर कोई बच्चा चॉइस फिलिंग में भी कर रहा है किसी कॉलेज को, तो कॉलेज से या आप हमारी टीम से भी पूछ सकते हो, सर उस कॉलेज की कितनी फीस है, क्योंकि देखो हमें मैक्सिमम सारे कॉलेजेस के बारे में पता रहता है, जितने भी कॉलेजेस आपको यूपी के अंदर देखने को मिलता है, क्योंकि हमारा जो कोचिंग है वो ऑल ओवर इंडिया के अंदर चलता है और ऐसा कोई यूपी का प्राइवेट बीएमएस कॉलेज या गवर्नमेंट बीएमएस कॉलेज नहीं होगा, चाहे वो बीएचयू हो, लखनऊ का कॉलेज हो, किसी भी कॉलेज हो, कोई भी कॉलेज हो, कहीं पर भी हो, वहाँ का बच्चा हमारी कोचिंग में ज़रूर से ज़रूर पढ़ता है। तो हम ये सारी चीज़ों की जो इन्फॉर्मेशन होता है ये हम कभी भी किसी कॉलेज से नहीं पूछते हैं, सीधा जो बच्चा जो पढ़ता है उस कॉलेज में उससे हम पूछते हैं इन चीज़ों के बारे में। तो आप यहाँ पर देख भी सकते हो हमारी बीएमएस फर्स्ट ईयर की क्लासेस वगैरह सब कुछ चलती है, रचना शरीर, पदार्थ विज्ञान, क्रिया शरीर, संस्कृत, फिजियोलॉजी, संहिता अध्ययन, बीएमएस फर्स्ट ईयर, एनाटॉमी, आयुर्वेद इतिहास और बीएमएस फर्स्ट ईयर का पूरा बंडल भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो इन्हीं चीज़ों से हमें क्या पता लग जाता है कॉलेज के क्या हिडन चार्जेस हैं, कोई एक्स्ट्रा फीस तो नहीं ले रहा है, सारी चीज़ों के बारे में हमें यहाँ पर इस तरीके से पता लगता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। बाकी आपका कोई डाउट हो या कोई क्वेरी हो या आपको किसी चीज़ के रिगार्डिंग कोई परेशानी हो, अगर आपको किसी चीज़ को लेकर कंप्लेन करनी हो तो आपको क्या करना है, ये जो ब्राउचर है इसमें आपको क्या करना है, शुरुआत में ऊपर ही ऊपर आ जाना है। अगर आप इसमें ऊपर की तरफ आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देखने को मिलती है। यहाँ पर आप देख सकते हो हेल्पलाइन नंबर दिए हुए हैं, ईमेल आईडी भी दी हुई है। कुछ भी किसी भी प्रकार का डाउट हो आप इन नंबरों पर कॉल कर कर अपना जो भी डाउट हो या कोई भी क्वेरी हो अपनी कॉलेजेस के रिगार्डिंग या किसी अदर चीज़ के रिगार्डिंग, कोई काउंसलर आपके साथ फ्रॉड कर रहा है, सारी चीज़ों के बारे में आप यहाँ पर बता सकते हो। तो इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।